Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम टॉपिक करेंगे अव्यय का। अव्यय होते हैं जो आपके अविकारी शब्द होते हैं, ठीक है, मतलब जिनका रूप नहीं बदला जा सकता। संज्ञा सर्वनाम से आप चेंज नहीं कर सकते, संज्ञा सर्वनाम का रूप बदलता है लेकिन अव्यय का कोई रूप नहीं बदलता बदलता है। इससे पहले हमने आ, क्या किया था, क्रिया की थी, और क्रिया की मैं आपको डिटेल वीडियो भी दूंगी थ्योरेटिकल। और मैं चाहती हूँ कि नाइन्थ या टेंथ की जो आपकी hindi grammar की बुक होती है या फिर सेवन्थ एट्थ की, वहाँ से मैं क्रिया को कवर करूँ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, इसमें बताइए भाई अव्यय ज्ञात कीजिए। चार हाथी जुलूस के आगे चल रहे थे, यहाँ पर पूछा है अव्यय क्या है। देखो अगर चार हाथी बोल दिया, यहाँ पर चेंज हो सकता है जुलूस के आगे, लेकिन के आगे जो वर्ड है वो कभी भी चेंज नहीं होगा, चाहे आपका फीमेल हो, चाहे आपका मेल हो, या फिर आपका प्लूरल फॉर्म में हो या फिर सिंगुलर फॉर्म में हो। के आगे जो है ये अव्यय शब्द है, अविकारी शब्द है, ये चेंज नहीं होगा। ऐसी बात सदा से होती रही है, ये क्या बताया है, ऐसी बात सदा से होती रही है, क्या स्थिति के बारे में बता रहा है, स्थान के बारे में, दिशा के बारे में या काल के बारे में? तो ऑब्वियसली ये टाइम पीरियड के बारे में बात कर रहे हैं, सदा से चली आ रही है ये रीति, तो इसमें आपका कालवाचक अव्यय होगा। निम्न में से कौन सा तिरस्कार बोधक अव्यय है? तिरस्कार बोधक मतलब किसी का क्या करना, इंसल्ट करना या उसको धिक्कारना। तो यहाँ पर देखो आहा ये हंसी का है, अच्छा वह, लेकिन धिक धिक्कार है तुम पर, ये वाला तिरस्कार बोधक अव्यय है। वह चुपके से चला, पंक्ति में चुपके से क्या है? अगर चुपके से पूछे यहाँ पर कि ये चुपके से क्या लिखा हुआ है, क्या ये दिशा बता रहा है, स्थान, प्रमाणवाचक या रीति? क्योंकि उसकी आदत है चुपके से निकल जाने की, ये रीति होती है, ये आदत है, रीतिवाचक अव्यय बोलेंगे इसको। व्याकरणिक कोटियों से अप्रभावित कौन सा रहता है? व्याकरणिक कोटि देखो संज्ञा बदल जाएगी, क्रिया बदल जाएगी, सर्वनाम बदल जाएगा, लेकिन अव्यय कभी भी अपना रूप नहीं बदलता, चाहे इसके आगे प्लूरल में आए सब्जेक्ट, चाहे सिंगुलर में आए, चाहे मेल में आए सब्जेक्ट या फीमेल में आए, ये हमेशा एज it is रहता है। नेक्स्ट है, इन शब्दों में अव्यय शब्द हैं। क्या है अव्यय शब्द? दुधारू, चल, पंजाबी, नहीं, इनमें से जो अव्यय शब्द है, परंतु देखो वह पेपर देने गया परंतु उसके जाने से पहले गेट बंद हो चुका था। वह पेपर देने गई या वह एग्ज़ाम सेंटर पर गई, तो यहाँ पर जो आपका परंतु है ना, वो जेंडर के हिसाब से या सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज नहीं होगा। अव्यय में रूपांतरण नहीं होता किस चीज़ का, लिंग, वचन, कारक या उपरोक्त सभी का, तो अव्यय में इनका कोई भी रूपांतरण नहीं होता है, उपयुक्त सभी का।
हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए, इस वाक्य में तक क्या है? तो तक बता दीजिए भाई इस वाक्य में क्या है। इस वाक्य में तक है आपका विस्मयादि बोधक। मैंने आपको सेवन्थ का हाँ डी बताया ना, हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए, इस वाक्य में जो हमारा तक लिखा हुआ है वो क्या है, ये है आपका विस्मयादि बोधक अव्यय। ठीक है जी, याद रखिएगा। निम्न में से कौन अविकारी है? तो हमें पता है जो हमारे अव्यय होते हैं वो अविकारी होते हैं। तो नाइन्थ नंबर के अगर हम आ, ये कौन सा क्वेश्चन है नाइन्थ, अच्छा, तो जो अव्यय होता है वो हमारा कभी नहीं बदलता है। यहाँ पे देखो अगला क्वेश्चन है तिरस्कार सूचक अव्यय है। अभी हम ये करके भी आए हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन। यहाँ पर आएगा छी, छी मतलब किसी चीज़ को धिक्कारना, तिरस्कार करना। जिस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ है, इनमें से बताइए कौन सा वाक्य है। देखो निपात होता है किसी भी चीज़ पर बल डालना, आप उस पर फोर्स अप्लाई करके वो चीज़ बोल रहे हो। बात अपने तक ही रखना, शीला तो बीमार है, तुम भी चले जाओ, मैं कल जयपुर गया था। थर्टीन नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर निपात का प्रयोग नहीं है, ये एक नॉर्मल सेंटेंस है। बात अपने तक ही रखना, जोर लगा के ये बोला है कि बात लीक नहीं होनी चाहिए, अपने तक ही रखना। शीला तो क्या हो गई है बीमार, तुम भी चले जाओ, लेकिन मैं कल जयपुर गया था, ये हमारा क्या है, निपात नहीं है, ये एक सिंपल सेंटेंस है, साधारण सा वाक्य है। निम्न में से अव्यय शब्द नहीं है, क्या नहीं है अव्यय शब्द? अचानक चलना, प्रतिदिन, जी हाँ। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि अव्यय शब्द कौन सा नहीं है, अव्यय शब्द चलना नहीं है। अचानक देखो आप सौ लोगों के वाले सेंटेंस में अचानक लगा दो तब भी वही रोल प्ले करेगा, एक के में लगा दो तो भी अचानक एक ही जैसा रहेगा। प्रतिदिन भी जी हाँ भी, लेकिन चलना एक क्रिया है, तो ऑप्शन नंबर सी। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है आपका, बता दीजिए। मानो हे अवश्य लेकिन थोड़ा, परिमाण बता रहा है, नापतोल की बात बता रहा है, तो थोड़ा ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट रहेगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, इधर आओ वाक्य में अव्यय का रूप क्या है। अगर इधर आओ ये पूछा है ये कौन सा रूप है, तो ये है हमारा क्रिया विशेषण, ध्यान रखिएगा ये क्रिया विशेषण अव्यय रूप है। घोड़ा तेज दौड़ता है वाक्य में अव्यय क्या है? अगर घोड़ा तेज दौड़ता है तो इस वाक्य में अव्यय आएगा तेज। अगर घोड़े की जगह मैं यहाँ पर गधा लिख दूं या घोड़ी लिख दूं या गाय लिख दूं तो तेज नहीं बदलेगा कभी भी। लिंग, लिंग वचन जो आपके हैं वो बदल सकते हैं कि घोड़ा तेज दौड़ता है, घोड़ी तेज दौड़ती है, लेकिन तेज का कभी स्थान नहीं बदलेगा। अव्यय शब्द क्या है? अव्यय शब्द आपके अविकारी शब्द हैं। आगे चलते हैं और आगे देखते हैं लेवल टू में जो आपके क्वेश्चन है उनके बारे में बात करते हैं। यहाँ पर देखो वाह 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 के अव्यय बता दीजिए कौन सा है, वाह वाह। तो यहाँ पर जो अव्यय है वो आपका हर्षबोधक है। जैसे हम बोलते हैं ना वाह या वाह वाह क्या बोला है आपने, तो ये हर्षबोधक है, खुशी से बताया गया है। अव्यय वे शब्द जिनके रूप में लिंग वचन पुरुष काल आदि व्याकरणिक कोटियों के प्रभाव से कोई भी परिवर्तन नहीं कहलाता, ये क्या होते हैं? ये होते हैं हमारे अव्यय, ऑप्शन नंबर ए। जो अव्यय शब्द क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक या विस्मयादि बोधक। तो जो हमारी क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं जो अव्यय शब्द, वो उसको बोलते हैं एडवर्ब क्रिया विशेषण।
जिस अव्यय से समय का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक या परिमाणवाचक। अगर यहाँ पे बात करें तो स्थान के बारे, समय के बारे में आपका काल बताएगा, आदत के बारे में रीति बताएगी, स्थान के बारे में स्थान बताएगा, नाप तोल के बारे में परिमाण बताएगा। ऑप्शन नंबर ए कालवाचक यहाँ पे करेक्ट है। जिस निपात से प्रश्न का बोध होता है वो क्या कहलाता है? यहाँ पर अगर मैं बात करूँ प्रश्न का बोध हो रहा है तो ये प्रश्न बोधक निपात कहलाएंगे। जिस अव्यय से जगह स्थान का बोध हो वो क्या कहलाते हैं? यहाँ पर जगह और स्थान पूछा है तो सिक्स नंबर क्वेश्चन में आपका जगह स्थान का बोध हो, ठीक है, यहाँ पर जो आएगा वो आएगा बी ऑप्शन, स्थानवाचक। जिस अव्यय से रीति का बोध हो, ये भी हमें पता है कि इसको रीतिवाचक बोलेंगे। किस अव्यय से, जिस अव्यय से परिमाण या मात्रा का बोध हो तो परिमाणवाचक बोलेंगे, एट्थ नंबर क्वेश्चन। जिस अव्यय से प्रश्न का बोध हो, यहाँ पर नाइन्थ में अगर पूछा जाए तो इनको प्रश्नवाचक बोलेंगे। जो अव्यय वाक्य के पदों में एक दूसरे से संबंध बतलाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? वाक्य में आपने दो आ, मतलब सेंटेंस का संबंध बताया है आपने दो लोगों का, तो इनको कहेंगे संबंध बोधक अव्यय। जो अव्यय दो शब्द वाक्यांश या वाक्यांशों को जोड़ते हैं इनको कहा जाता है समुच्चय बोधक, ठीक है। जो अव्यय हर्ष, शोक, आश्चर्य, तिरस्कार और संबोधन आदि मनोभाव को प्रकट करते हैं इनको क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक या फिर आपका एक सेकेंड समुच्चय बोधक या विस्मय आदि बोधक, तो इनको कहेंगे विस्मय आदि बोधक। दोबारा से क्वेश्चन देख लो, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में क्या बोला है? आश्चर्य, तिरस्कार और संबोधन, हर्ष, शोक, तो ऑब्वियसली ये एक्सक्लेमेटरी साइन में आते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। वैसे अव्यय जो वाक्य में किसी शब्द या पद के बाद लगकर उसके अर्थ में एक विशेष बल देते हैं उनको क्या कहा जाता है? उन्हीं को तो निपात कहा जाता है। निपात का मतलब ये होता है जोर लगाकर बात कहना। जिस निपात से स्वीकार या स्वीकृति का बोध हो उन्हें कौन से निपात बोला जाएगा? फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में तो इनको स्वीकारत निपात बोला जाएगा। जिस निपात से अस्वीकार का बोध हो तो उनको क्या बोला जाएगा भाई? निषेध, स्वीकार, नकारात, नकारात्मक या फिर प्रश्न बोध। तो यहाँ पर जो ऑप्शन रहेगा वो रहेगा नकारात्मक, क्योंकि अस्वीकार कर दिया है उसने, अडॉप्ट नहीं किया है। जिस निपात से मनाही का बोध हो उसे क्या बोलेंगे? इसको निषेध बोलेंगे। ऑब्वियसली जैसे बोला जाता है ना, यहाँ पे पार्किंग करना मना है, यहाँ पे थूकना मना है, जो भी है, यहाँ पे खड़े होना मना है, तो इस निपात में क्या है, मनाही का बोध है, वो रिस्ट्रिक्टेड किया गया है, उन्होंने स्ट्रिक्टली बोला है कि भाई यहाँ पर ये चीज़ नहीं होगी, तो ये निषेध बोधक निपात। अब करते हैं आपकी सिक्सटी सीरीज। वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्य और वाक्य खंडों को जोड़ते हैं उनको क्या क्या कहलाते हैं? दो शब्दों को भी और दो वाक्यों को भी और दो वाक्य खंडों को भी, इनको जोड़ने वाले कहलाते हैं समुच्चय बोधक अव्यय या समुच्चय बोधक शब्द। अव्यय के भेद कितने होते हैं तो आप सभी को पता होगा, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण। यहाँ पर अव्यय के बोध पूछे तो आपको संज्ञा, सॉरी चार, चार कौन कौन से? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया विशेषण। नेक्स्ट है, निम्न वाक्य किस अव्यय से पूरा नहीं होगा। आज धन के बिना कोई नहीं पूछता, आज धन साथ कोई नहीं पूछता, आज धन कहाँ कोई नहीं पूछता, या आज तक, आज धन तक को कोई नहीं पूछता। इसमें आपका ऑप्शन जो सही है ये के बिना आएगा कि आज धन के बिना कोई नहीं पूछता। निम्न में से शब्दों की गणना अव्यय के अंतर्गत होती है, ये कौन से शब्द हैं? फोर्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें, किन शब्दों की गणना अव्यय के अंदर होती है, तो ये क्रिया विशेषण एडवर्ब जो होते हैं। नल, दोबारा देख लीजिए किन शब्दों की गणना अव्यय के अंतर्गत आती है, तो ये क्रिया विशेषण शब्द जो होते हैं उनके एडवर्ब जो होते हैं वो उनके अंदर आती है। नल बूंद बूंद टपक रहा है, इस वाक्य में रेखांकित क्या है? तो अगर बूंद टपक पूछ रहा है कि भाई क्या है यहाँ पर, यहाँ पर यूज हुआ है क्रिया विशेषण, ठीक है। नल बूंद बूंद टपक रहा है, इसमें क्या है, क्रिया विशेषण है। मदन तेजी से दौड़ा, वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रकार बताइए। मदन के बारे में पूछा है, तेजी से दौड़ा है, तो ऑब्वियसली ये उसकी रीति है, ये कोई काल या स्थान या फिर परिमाण नहीं माप रहा, तो ये रीतिवाचक है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर रहे हैं सेवन नंबर क्वेश्चन की, मैं जल्दी आऊँगा ताकि आराम कर सकूँ, इस वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है? इस वाक्य में जो बोला गया है ताकि लिखा है यहाँ पे, तो ये समुच्चय बोधक है, संबंध नहीं बता रहे हैं, कोई विस्मय हर्ष हर्ष दुख की भावना नहीं है, क्रिया विशेषण नहीं है, तो ताकि जो है वो आपका क्या है, इस वाक्य में रेखांकित शब्द ये है आपका समुच्चय बोधक, ठीक है। नेक्स्ट है, मोहन बाजार की ओर गया और इस वाक्य में रेखांकित शब्द बताइए। मोहन बाजार की ओर गया है तो ये एक क्रिया विशेषण है। पानी में थोड़ी बर्फ डालकर उसे धीरे धीरे हिलाओ ताकि वह जल्दी ठंडा हो जाए, इस वाक्य में समुच्चय बोधक शब्द कौन सा है? अब समुच्चय बोधक शब्द बोल दिया ताकि जो है वो आपका समुच्चय बोधक है, अभी करके भी आए हैं पहले क्वेश्चन में। किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हो रहा? तुम कहाँ तक जा रहे हो, मैं भी साथ चलूंगा, वह तो नहीं चलेगा, वह पढ़ाई कर रहा है, तो यहाँ पर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे ये नॉर्मल सेंटेंस है, यहाँ पर ये यूज़ होगा। बाकी आपके सारे निपात हैं। तुम कहाँ जा रहे हो पूछ रहा है ना, मैं भी चलूँगा, वो बोल रहा है कि भाई हाँ जोर दे के बोल रहा है मैं भी चलूँगा, फिर बता रहा है कि वो भी नहीं चलेगा, वह पढ़ाई कर रहा है, ये करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर। किस वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है? हरीश छत पर बैठा है, कल एक कवि गोष्ठी का आयोजन किया गया, आप भी आइएगा, मैं छुट्टी के दिन घर पर रहता हूँ। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से जो आएगा वो आएगा आप भी आइएगा, ये बोला गया है उसको आ, मतलब आ, जोर देके कि आप भी आइएगा, ये निपात है। कौन से वाक्य में कालवाचक क्रिया विशेषण नहीं है? भास्वित लगातार दौड़ रहा है, वे नित्य पढ़ते हैं, कृपया आप भी जाएं, या लड़का बहुत पढ़ रहा है। तो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर जो पढ़ रहा है ना वो नॉर्मल है, बाकी आपको देखो नित्य आ गया, लगातार आ गया, कृपा आ गया, तो ये कालवाचक है आपके। नेक्स्ट है, निम्न वाक्यों में से किस वाक्य में परिमाण वाचक क्रिया विशेषण नहीं है? यह पानी बहुत पीता है, मैं जितना खाता हूँ उतना ही मोटा होता हूँ, युगांतर दिन भर पढ़ता है, विपुल थोड़ा ही पढ़ सका। तो यहाँ पर जो ऑप्शन रहेगा, यहाँ पर ये क्रिया विशेषण नहीं है, ये आपका नॉर्मल सेंटेंस है। बाकी देखो जितना खाता हूँ उतना, उतना जितना, ये सारे आपके क्रिया विशेषण है। बहुत यहाँ पर क्रिया विशेषण है। दिन भर, लेकिन यहाँ पर विपुल थोड़ा ही, सॉरी दिन भर नहीं है, लेकिन यहाँ पर डी ऑप्शन में थोड़ा ही जो है वो आपका क्रिया विशेषण है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट रहेगा थर्टीन नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ से वहाँ तक खेत ही खेत है, इस वाक्य में कौन सा नहीं है इसमें। नेक्स्ट बात करिए बाईसवें नंबर क्वेश्चन की, यहाँ पर क्या बोला है, निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण नहीं है। वह अच्छा आम है, ये पका हुआ आम है, अच्छा आम पक भी गया, अच्छा है आम तो अच्छा है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें बाईसवें नंबर क्वेश्चन की, तो ये वह अच्छा आम है, ये क्रिया विशेषण नहीं है, उसकी कोई क्वालिटी नहीं है। हाँ विशेषण बोल सकते हैं आप इसको अच्छा, लेकिन क्रिया विशेषण नहीं है। स्थानवाचक क्रिया विशेषण बता दीजिए कौन सा है। स्थानवाचक क्रिया विशेषण की बात करें तो पास आओ या नीचे आ जाओ, ये स्थान के बारे में, ये समय के बारे में, ये आपका परिमाण के बारे में और ये आपका रीति के बारे में है, लेकिन ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पे करेक्ट रहेगा, स्थानवाचक। निम्न में से संबंध बोधक अव्यय कौन से है। संबंध जो दर्शाते हैं एक का दूसरे के साथ, तो यहाँ पर संबंध बोधक अव्यय पूछा है हमसे। चौबीसवें नंबर क्वेश्चन में बात करेंगे, अरे वाह, भी तक, हाँ नहीं, ये तो जवाब दिया है, लेकिन में से आपका संबंध बोधक है। निम्न वाक्यों में रेखांकित किए हुए भाग में कौन सा पदबंध है। पच्चीसवें नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो दस बजकर पाँच मिनट पर गाड़ी छूटेगी, ये क्या है आपका, ये है आपका क्रिया विशेषण, ठीक है, क्रिया विशेषण पदबंध है यहाँ पर। निम्न में से कौन सा क्रिया विशेषण पदबंध क्या है। इस मकान की छत के ऊपर से पूरा गांव दिखता है, इसमें क्रिया विशेषण पदबंध कैसे होगा, तो आप बताइए यहाँ पर कौन सा आएगा। इस मकान की छत के ऊपर, इस मकान की छत के ऊपर से पूरा गांव, या इस मकान की छत या गांव दिखता है। तो यहाँ पर जो क्रिया विशेषण है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, छब्बीसवें का ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट पूछा है यहाँ पे कि कौन सा पदबंध है, मेरे गांव के चारों ओर जंगल ही जंगल है, इसमें बता दीजिए कौन सा पदबंध है, ये भी आपका क्रिया विशेषण है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न वाक्यों में क्रिया विशेषण पदबंध क्या है। उस पहाड़ी के पीछे मेरा गांव है, अब ये बता रहा है कि उस पहाड़ी के पीछे जो है वो आपका क्या है, क्रिया विशेषण है। एक शब्द का निम्न में से किस रूप में प्रयोग नहीं होता, क्रिया विशेषण, संज्ञा, विशेषण या फिर संबंध बोधक। तो उनतीसवें नंबर क्वेश्चन की बात करें तो एक शब्द का संबंध में प्रयोग नहीं होगा क्योंकि संबंध दो लोगों का दर्शाया जाएगा। मुंबई के निकट जो है वो पूना है, इसमें रेखांकित शब्द बताइए। मुंबई के निकट पूना है तो ये समुच्चय बोधक है, संबंध बोधक है, सर्वनाम है या संज्ञा है। तो अगर यहाँ पर थर्टी नंबर क्वेश्चन की बात करें तो ये आपका पुणे निकट जो है उसका संबंध बता रहा है। वह तो घर डैश बैठा था, घर डैश बैठा था, इसके लिए क्या आएगा, घर के बाहर, घर में, घर के सामने या घर के भीतर। तो यहाँ पर आएगा वो घर के बाहर बैठा है, ये बैठा था, ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण है।
भरोसे में शब्द का कौन सा रूप है? भरोसे में शब्द का रूप पूछे तो ये आपका मुझे तुम पर भरोसा है, तो दो लोगों का संबंध बता दिया और ये संबंध बोधक है। वह लाचार है क्योंकि वह अंधा है, इस वाक्य में कौन सा अव्यय है? लाचार है और अंधा है, तो ये कारण बताया गया है कि वो लाचार क्यों है, क्योंकि वो अंधा है। ठीक है, निम्न वाक्यों में संबंध बोधक के रूप में प्रयोग किया जाता है किस चीज़ को? थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर उसके घर के आगे ही मेरा घर है, इसमें संबंध क्या है? इसमें संबंध बताया गया है उसके, मतलब जो सेकंड पर्सन है उसके घर के आगे ही मेरा घर है, तो उसके आपका क्या है, आपका संबंध बोधक है। तो थर्टी फोर का आपका क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। पुस्तक के बिना कैसे पढ़ोगे, इसमें संबंध बोधक अव्यय बताइए। पुस्तक के बिना कैसे पढ़ोगे, तो कैसे जो है ना वो आपका क्या है, संबंध बता रहा है। रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, ये बता दीजिए। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, ये संबंध बता रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो रेखांकित शब्द है उसमें संबंध सूचक अव्यय आया हुआ है। ये थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ए। नेक्स्ट बात करते हैं, मैंने तुम्हें पढ़ाया इसीलिए तुम उत्तीर्ण हो गए, इसमें समुच्चय बोधक अव्यय कौन सा है? तो इसमें आपका समुच्चय बोधक अव्यय है इसलिए। ठीक है, नेक्स्ट है कौन सा समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है? अर्थार्थ, एतव, अथवा या आजन्म। तो आपको बहुत अच्छे से पता भी होगा कि आजन्म जो है वो मतलब ये उसमें आता है आपका अव्यय भाव जो समास होता है उसमें। बाकी ये अर्थार्थ अथवा एतव ये सेंटेंस में जोड़ सकते हैं हम, लेकिन समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है आजन्म। वह क्यों नहीं आया? इसीलिए कि बीमार यहाँ की की का क्या बोध। वह क्यों नहीं आया? इसीलिए कि वह बीमार का यहाँ की से क्या बोध होता है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे हमें ऑप्शंस दिए हैं, अथवा जोड़ने का कारण या फिर और। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा जोड़ने का। वह यहाँ पर नहीं आया क्योंकि वो बीमार था, यहाँ पर यही पूछा है कि जो है, जो हमारा ये की लिखा है ये एक तरह से कंजक्शन का काम करेगा, मतलब दो वाक्यों को आपस में जोड़ने का काम करेगा। और यहाँ पे बात करें वाक्य कौन सा होगा तो यहाँ पर आपका संयुक्त वाक्य आ जाएगा। निम्न में से क्या विरोध दर्शक अव्यय है? विरोध कौन सा शब्द जो है या अव्यय है वो दर्शा रहा है? तो यहाँ पर जो विरोध देखो ये इसीलिए ये तो कारण बताया है किंतु क्योंकि, लेकिन फलत है, मतलब यहाँ पर जो विरोध दर्शक ये अव्यय है, option number C. Forty one question है, डैश विभाजक अव्यय नहीं है। कौन सा विभाजक जो है वो यहाँ पर अव्यय नहीं है? तो ये जो की है ना ये संबंध को दर्शाता है, ये ये विभाजन को नहीं दर्शाता। यहाँ पर अथवा और एतप और नहीं तो ये सारे संबंध दर्शाते हैं, लेकिन विभाजन करता है आपका विभाजक अव्यय नहीं है। हाँ, ये विभाजन करते हैं लेकिन की जो है वो संबंध को बताता है, ऑप्शन डी। निम्न में से कौन सा स्वरूपवाचक व्याधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है? 42 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पर बात करें स्वरूप, व्याधिकरण और समुच्चय बोधक अव्यय, तो जो, जब, की, लेकिन मानो नहीं है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, विरोध दर्शक समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है, यहाँ पर पर, वर्ण, बल्कि, एतव, इनमें से कौन सा होगा? इनमें से जो ऑप्शन आएगा विरोध दर्शक समुच्चय बोधक अव्यय, ये पर नहीं है, ठीक है, यहाँ पर विरोध नहीं किया जा रहा है इस अव्यय के आधार पर, लेकिन बल्कि, एतव और वर्ण ये सारे क्या हैं, समुच्चय बोधक अव्यय हैं। निम्न में से क्या परिमाण दर्शक अव्यय है? परिमाण मतलब परिणाम मतलब किसी का रिजल्ट आना, परिणाम, उस चीज का क्या प्रभाव पड़ा इसके बारे में, तो 44 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर है वो आएगा फलत। डैश संकेतवाचक अव्यय नहीं है, यद्यपि, तथापि, तब या ताकि, तो इनमें से कौन सा नहीं है संकेतवाचक? ये है तब, ये आपका संकेत नहीं समय को दिखा रहा है, जबकि यद्यपि, तथापि और ताकि ये सारे संकेत को दर्शाते हैं। समानाधिकरण और व्याधिकरण किसके भेद होते हैं? ये भेद होते हैं आपके समुच्चय बोधक के, ठीक है। समुच्चय बोधक जो होता है उसका एक समानाधिकरण अव्यय होता है, एक व्याधिकरण होता है, तो ऑप्शन ए। जिन अव्ययों का संबंध वाक्य से नहीं होता, वक्ता के हर्ष, शोक और भावों से होता है, इसे कहते हैं विस्मय आदि बोधक अव्यय। 47 में ए, अफसोस मैं नहीं जा सका, तो इसमें पहले से ही जो ये साइन यूज हुआ है, this is the exclamatory sign, और यहाँ पर जो होगा अफसोस मैं नहीं जा सका, तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा ये शोक सूचक, ठीक है। अगर यहाँ पर विस्मय आदि बोधक पूछते तो वो आंसर होता, लेकिन उसके भी पार्ट दिए हैं आपको कि ये संबोधन कर रहा है, आश्चर्य दर्शा रहा है, हर्ष है या फिर शोक है, तो अफसोस किया है उसने इस चीज़ पर, तो ये शोक सूचक अव्यय है। 49 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से क्या अनुमोदन सूचक विस्मय आदि बोधक अव्यय है? अनुमोदन करना, किसी से कहना, विनती करना, तो यहाँ पर 49 नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा साधु साधु, ये अनुमोदन किया गया है। ये देखो, ये आपकी किसी चीज़ के वंडर को दर्शाता है, बाप रे बाप, ये शाबाशी आपको दी जाती है, हे राम, वो आ, मतलब पुकार रहा है जो उसके आ, यहाँ पर जो साधु साधु है वो अनुमोदन कर रहा है, वो उसको बुला रहा है। निम्न में से क्या प्रशंसा सूचक विस्मय आदि बोधक अव्यय नहीं है? प्रशंसा कौन से में नहीं हो रही? साधु रे साधु साधु, बाप रे बाप, सुंदर शाबाश, ये सारे हैं, लेकिन 50 नंबर क्वेश्चन में जो आपका प्रशंसा नहीं है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन रहेगा वो रहेगा ए। वाह वाह कितना सुंदर दृश्य है, इनमें से कौन सा अव्यय है? वाह वाह, वो दृश्य को देखकर कर रहा है, तो इसमें अव्यय कौन सा आएगा? इसमें अव्यय है हर्षबोधक, खुशी के लिए। वह दिन भर पढ़ता रहता है, यहाँ पर जो अव्यय का भेद है वो कौन सा है? 52 नंबर क्वेश्चन में जो अव्यय है वो निपात के रूप में यूज हुआ है, क्योंकि निपात ही क्या है कि उस पर बल देता है।
किसी सेंटेंस में अगर आपको कोई चीज़ बल दे के बोलनी है तो उसे निपात में रखा जाएगा। डैश बल प्रदायक निपात नहीं है, सिर्फ, खबरदार, केवल ही। तो 53 में यहाँ पर ऑप्शन होगा फोर्थ ऑप्शन, जबकि सिर्फ, सिर्फ यही काम करना, खबरदार वहाँ गए तो या ये काम किया तो, केवल इसी चीज़ को लेकर आना, ये सारे निपात बोधक हैं, लेकिन ही जो है वो यहाँ पे निपात नहीं है। निम्न शब्दों में निपात का उदाहरण कौन सा शब्द है? ठीक, निकट, इधर या कल। तो इनमें से निपात का शब्द है आपका निकट। मैं आज तक परीक्षा में सफल ही हुई हूँ, इस रेखांकित शब्द को पहचानिए। परीक्षा में सफल ही हुई हूँ, यहाँ पर जो ही है वो जोर दे के बोला गया है, तो 55 नंबर क्वेश्चन में आपका ऑप्शन है निपात। जिनका प्रयोग निश्चित शब्द समुदाय या पूरे वाक्य का अतिरिक्त भावार्थ प्रदान करने के लिए होता है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं हम निपात। आजकल मौसम बदलने लगा है, इसका पद परिचय क्या होगा? आजकल मौसम बदलने लगा है, इसका पद परिचय क्या ये विशेषण है, मौसम विशेष्य है और पुल्लिंग एक वचन है, क्या ये रीतिवाचक है, क्रिया विशेषण या क्रिया का विशेषण है, या फिर आपका ये एक काल सूचक कालवाचक क्रिया विशेषण है, बदलने लगा है ये क्रिया का विशेषण है। तो ऑब्वियसली आजकल जो है वो आपके कालवाचक क्रिया विशेषण को दर्शाता है। आप वहाँ मत जाइए, ये बोला गया है आप वहाँ मत जाइए, ये निषेधात्मक अव्यय है या फिर अच्छा इसका पद परिचय पूछा है तो निषेधवाचक अव्यय है, निपात है, या फिर आपका रीति है या स्थान है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, निपात करके बोला गया है, रिस्ट्रिक्टेड वे में बोला गया है कि आपको वहाँ नहीं जाना है, मतलब ये निपात में जाएगा। ये पद परिचय पूछा है तो निपात लगा है, अगर अव्यय बोलते तो आपका निषेध होता। निम्न में से अव्यय कौन सा है? यहाँ पर जो अव्यय है ये वर्तमान, नया, सुंदर, ये सारी हमारी संज्ञा है, विशेषण है, लेकिन अव्यय जो है तथा ये चेंज नहीं होगा, चाहे लिंग वचन कारक के हिसाब से सेंटेंस में कितना भी चेंज आ जाए लेकिन अव्यय चेंज नहीं होगा। निम्न में से अव्यय कौन सा है? प्राचीन, मोटा, गरीब और। तो प्राचीन, गरीब और मोटा ये किसी चीज़ की विशेषता बता रहे हैं तो ये विशेषण है, एडजेक्टिव में जाएंगे। लेकिन ऑप्शन नंबर डी जो एक कंजक्शन की तरह काम करेगा या संयुक्त व्यंजन की तरह काम करेगा उसे कहेंगे हम यहाँ पर अव्यय। ये चैप्टर था अव्यय को लेकर, और कल यहाँ पे जो चैप्टर रहेगा वो रहेगा शब्द के भेद कि भाई रचना के आधार पर कितने हैं, कार्य के आधार पर कितने हैं। तो ये पूरी वीडियो है आपके अव्यय वाले चैप्टर की, और आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके बताइएगा, और प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.